Hello everyone, yummy food with mummy में आज mayonnaise के सैंडविच की रेसिपी है। बहुत आसान रेसिपी है, आसानी से बनाई जाती है। इसके लिए देखिए यहाँ पे मैंने सबसे पहले चार Bread ली है, दो ब्राउन Bread है, दो वाइट Bread है। आप जिस भी Bread पे बनाना चाहे बना लीजिए। ये देखिए इतनी सारी सब्जियाँ हैं जो इसके अंदर जाएगी। सबसे पहले हम इसको Bread को बटर लगा के रख देते हैं एक साइड में। बटर हमारा नॉर्मल टेम्परेचर पे होना चाहिए। ये देखिए चारों Bread पे बटर लगा दीजिए। ये टमाटो केचप मैं लगा रही हूँ यहाँ पे। और अब इसको हम ब्रेड्स को साइड में रख के सारी सब्जियों की तैयारी करेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने गाजर को गाजर को सॉरी ग्रेट कर दिया है। उसके बाद में cabbage है, शिमला मिर्च है, टमाटोज़ हैं, इन सबको बारीक बारीक काटा है। सिर्फ गाजर को ग्रेट किया है मैंने। और यहाँ पे corn है, ये सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर डाल दी है। इसके अलावा जो कोई सब्ज़ी आप डालना चाहें डाल दीजिए। यहाँ पे आधा चम्मच चाट मसाला है, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच मैंने ऑर्गेनो डाला है और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिए। वन फोर्थ चम्मच यहाँ मैंने लाल मिर्ची पाउडर डाला है, वो ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें। अब हम इसके अंदर mayonnaise Sandwich है तो दो चम्मच भर के हम यहाँ पे इसमें mayonnaise डाल देंगे और फिर इसको mayonnaise के अंदर सब्जियों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ये देखिए मिक्स हो गई है। यहाँ ये एक ट्रिक है, ख़ास इंग्रेडिएंट है मलाई घर की, ये भी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। इससे बहुत ही गाइस बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और बहुत बच्चों को पता भी नहीं चलेगा आपने इसमें मलाई डाली है। और यहाँ पे ये चीज़ थी मेरे पास, मैंने इसको भी ग्रेट करके डाल दिया है। यहाँ पे मेरे पास पिज़्ज़ा चीज़ थी, आपके पास जो चीज़ अवेलेबल हो आप डालिए, और वो कोई ज़रूरी भी नहीं है क्योंकि ऑलरेडी हम इसमें mayonnaise डाल चुके हैं। अब देखिए इस तरीके से Bread पे, जिस Bread पे हमने बटर लगा के रखा है खाली, उस Bread के ऊपर हम इसको स्प्रेड करेंगे बैटर को अच्छी तरीके से। ये देखिए मैंने कर दिया है। ये हमारा एक सैंडविच जो है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। इसी तरीके से हम ब्राउन Bread को भी रेडी करेंगे। ये देखिए इसके ऊपर अच्छी तरीके से हम बैटर को फैला देंगे। ये देखिए गाइस, इस बैटर से हमारे कम से कम छः से सात सैंडविच रेडी हो जाएंगे। भर के लगाइए। यहाँ पे देखिए पैन गर्म हो गया है, मैंने इसमें बटर डाल दिया है। आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं, जिसमें आप चाहें घी में, बटर में, जैसे आप चाहें बना सकते हैं। बस हमें ध्यान ये रखना है, यहाँ पे हमें मीडियम टू लो हमारी गैस की फ्लेम रखनी है और इनको बिल्कुल ब्राउन होने तक देखिए एकदम क्रिस्पी ब्राउन हो चुकी है Bread और हमने इसको हटा लिया है। अब मैं ब्राउन Bread को इसी तरह, ये देखिए दूसरा mayonnaise Sandwich जो है हम रेडी करते हैं। ये देखिए ये बहुत हेल्दी होती है, ब्राउन Bread तो वैसे ही हेल्दी होती है। तो मैंने दोनों तरह के सैंडविच गाइस आपको बना के दिखाए हैं। आपको जो Bread पसंद आती है, जो टेस्ट लगती हो वो आप बनाइए और अपने घर में सभी को खिलाइए। ये बहुत हेल्दी रेसिपी है, इसमें खूब सारी सब्जियां डलती है, मलाई भी है इसके अंदर और mayonnaise भी है, तो बहुत ही टेस्टी आने होने वाली है। आप प्लीज़ बनाइए, खाइए और अपने घर में सभी को खिलाइए। देखिए मैं आपको काट के दिखाती हूँ, देखिए गाइस कितना बढ़िया लग रहा है। ये देखिए बहुत ही शानदार, बहुत ही टेस्टी, एकदम यम्मी सैंडविच जो है रेडी हो गया है। मार्केट में बहुत महंगा मिलता है, घर में आसानी से हम बना सकते हैं। तो प्लीज़ अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को देखने के लिए thank you.